आप सब बड़े सौभाग्यशाली हैं जो इतना अच्छा सत्संग का माहौल मिला है और यादव परिवार के मेहनत और उनके परिवार से संत श्री निर्मल साहेब का मेहनत आज निखार ला रही है। उन लोगों के मेहनत के बदौलत एक ऐसा विचारों से आप लोग हुबाहुब हो रहे हैं जहां न कर्म कांड न पाखंड, सीधा आपको अपने आप से जोड़ने का काम कर रहा है। एक ऐसा विचार जहां भ्रांति नहीं, जहां कर्म कांड नहीं, जहां पाखंड नहीं, सिर्फ जीवन को बदलने का तरीका बतलाया जाता है। अपने को कैसे तराशना है, जीवन को कैसे बदलना है और कैसे स्वर्ग बनाना है, परिवार को, घर को, प्रेम की जिंदगी कैसे जीना है, शब्दों को कैसे संभाल करके बोलना है, इन सारे विषयों पर चर्चा चली है। आइए कुछ चर्चा और करें। यहाँ पर बहुत से बच्चे बैठे हुए हैं और माताओं की संख्या सामने ज़्यादा है, भाई लोग भी काफ़ी लोग हैं। मैं एक सरल सा विषय पर कुछ चर्चा करना चाहता हूँ जो हमारी धरोहर है, जो हमारे भविष्य है, उस पर मैं चर्चा करना चाहता हूँ। हमारा भविष्य क्या है? आज के बच्चे कल का भविष्य होगा, आज के बच्चे कल का भविष्य होगा। इसलिए मैं बहुत बड़ी गूढ़ विषय पर चर्चा ना करके बच्चों को कैसे संस्कार देना चाहिए यही मैं कहना चाहूँगा। आपको बच्चे को कैसे पैसा देना है, मकान देना है, स्कूली पढ़ाई कैसे करना है, डिग्रियां कैसे हासिल होगी, सारे चीज़ का ज्ञान आपको है। लेकिन कभी-कभी आप महसूस करेंगे कि हम लोगों को वो ज्ञान नहीं होता है कि बच्चों को कैसे संस्कार देना है, वो ज्ञान नहीं हो पाता है। और वो ज्ञान के अभाव में बच्चे दर दर भटकते हैं, दर दर भटकते हैं और सही ज्ञान नहीं मिलने की वजह से हमारा भारत देश पतन की ओर तक चला जा रहा है। उसी की देन है, सही ज्ञान नहीं मिलने की वजह से आज भारत देश में वृद्ध आश्रम बढ़ते चले जा रहे हैं। अभी रामनवमी का पर्व था, होड़ लगी हुई थी, माताजी माताजी बड़े नौ दिन बड़े श्रद्धा के साथ, जितना ही श्रद्धा और प्रेम के साथ इस मिट्टी के मूर्ति की पूजा करते हैं, उतना श्रद्धा और प्रेम के साथ एक माँ की पूजा करते तो वास्तव में सच में सच में दुर्गा आपके घर में है, वो चीज महसूस हो जाती है आपको। लेकिन मिट्टी के मूर्ति की पूजा करने के लिए अपना प्राण झोंक देते हैं, उपवास रहते हैं, नौ नौ दिन उपवास रहते हैं और बहुत कुछ करते हैं। और प्रकृति के विडंबना है, जिन्होंने हमको बनाया हम उसको तिरस्कार करते हैं और जिसको हम बनाते हैं अपने हाथों से निर्माण करते हैं मिट्टी का पुतला, उसके सामने मस्तक टेकते हैं। क्या ये कुसंस्कार नहीं है?
बात कड़वी लग सकती है, लेकिन याद रखिएगा, आप मिट्टी की पूजा करते हैं, मूर्ति की पूजा करते हैं, आपकी श्रद्धा है, करिए, नहीं करिए नहीं, लेकिन उससे ज़्यादा याद रखिएगा, उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है आप अपने माँ बाप की पूजा करिए। और इसके लिए आपको बदलना होगा अपने जीवन को, इसके लिए आपके जीवन में संस्कार धारण करना होगा। यदि आपने जीवन में संस्कार धारण नहीं किए तो सब बेकार चला जाएगा। यदि आप खुद संस्कारी नहीं हैं तो आप बच्चों को संस्कारी नहीं बना सकते हैं, कदापि नहीं बना सकते हैं। बच्चे को आप गाड़ी देते हैं, मोबाइल देते हैं, कार देते हैं तो बच्चे खुश हो जाते हैं, लेकिन सौभाग्यवश या दुर्भाग्यवश कहूँ, आपको बच्चे को एक मूल चीज देना चाहिए, वो चीज नहीं दे पाते हैं। गाड़ी दे दिए, मोबाइल दे दिए, कार दे दिए, बच्चे हंसते रहे, नहीं देते नहीं देंगे तो चार दिन, छः दिन, दो महीना, चार महीना रोएंगे, और नहीं दिए और संस्कार नहीं दिए तो जीवन भर रोएंगे। गाड़ी मोबाइल नहीं देंगे तो दो चार दिन रोएंगे, और संस्कार नहीं दिए तो जीवन भर रोएंगे। और वो ही नहीं रोएंगे, साथ साथ आपको भी रुलाएंगे, आपको भी रुलाएंगे। और वही काम आप सब करते हैं। बच्चे कैसे अच्छे स्कूल में पढ़ाई हो, बड़ी मेहनत करके, बड़ी लगन के साथ में आप पैदल चलते हैं, बच्चों के लिए गाड़ी खरीदते हैं, आप छोटा सा मोबाइल रखते हैं, बच्चे के लिए एंड्रॉयड मोबाइल देते हैं, आप साइकिल पर चल लेते हैं, बच्चे के लिए गाड़ी देते हैं, आप सरकारी स्कूल में पढ़ाई किए होंगे लेकिन बच्चे को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई करते हैं। आप झोपड़ी में रह लेते हैं लेकिन बच्चे को अच्छा एयर कंडीशनर हॉस्टल में भेजते हैं। क्या ये आपका मेहनत सही है? सही है, लेकिन इसके साथ साथ एक मूल चीज है वो नहीं देते हैं, बच्चों को अच्छा संस्कार नहीं दे पाते हैं आप। और बच्चों को अच्छा संस्कार नहीं देने का मतलब है आपस में आपके घर के माहौल से ज़्यादा बच्चे बदलते हैं। सबसे प्रथम पाठशाला माँ का गोद है, और माँ के गोद में बच्चे जितना सीखता है उतना कहीं नहीं सीखता है। और माँ के गोद में रहते रहते अच्छा संस्कार नहीं मिला तो सब बेकार चला जाएगा। माँ जब से कोख में रह, माँ के पेट में बच्चा रहता है गर्भ में, उसी समय उसके पहले ही उनको उच्च शिक्षा और संस्कार मिलना चाहिए। लेकिन इधर बच्चे गर्भ, माँ गर्भ पर भी है, लेकिन ऐसे ऐसे बातें हो रही है, ऐसे लड़ाइयाँ हो रहा है, तू तू मैं मैं चल रहे हैं, ऐसे दृश्य देख रहे हैं, ऐसे सीन देख रहे हैं, ऐसे फिल्म देख रहे हैं। क्या ऐसे में आप बच्चे को उच्च शिक्षा और संस्कार दे पाएंगे? जब बच्चे गर्भ में हैं तब ये स्थिति थी, और बच्चे बाहर आ गए तब पति और पत्नी लड़ रहे हैं, देरान और जेठान लड़ रहे हैं, सास और बहू लड़ रहे हैं। क्या आप ऐसे में बच्चों को उच्च शिक्षा और संस्कार दे पाएंगे?
सही घटनाओं से वाहूब नहीं करवा पा रहे हैं। आपको अपने ही कर्मों पर लज्जा महसूस हो रही है। आप क्या चाहेंगे कि आपके बच्चे संस्कारी निकले? आप याद रखिएगा, जिस दिन आपके कोख से बच्चा पैदा हो जाता है उसी दिन से आपका जीवन खत्म हो जाता है। जितने लोग यहाँ बैठे हैं सब लोग याद रखिए, जिस दिन आपके कोख से बच्चा पैदा होता है उसी दिन आपकी जिंदगी खत्म हो जाती है। याद रखेंगे आप सब। फिर किसकी जिंदगी है? आप जो कुछ भी जीते हैं आप अपने बच्चों के लिए जीते हैं, अपने बच्चों के लिए जीते हैं। जो कुछ भी पैसा पाई पाई इकट्ठा करते हैं, एक एक रुपये इकट्ठा करते जाते हैं, किसके लिए करते हैं? बच्चे के लिए करते हैं। और बच्चे को सिर्फ पैसा दे दिए, धन दे दिए और संस्कार नहीं दिए तो सब बेकार चला जाएगा, सब बेकार चला जाएगा। सही शिक्षा दीजिए, KABIR विचारों से उनको KABIR विचारों से उनको जोड़िए। और KABIR सदगुरु KABIR का विचार एक ऐसा विचार है जहां भ्रांतियां नहीं हैं और आपको अपने जीवन पे साक्षात्कार कराता है। इसलिए मैं कल भी कहा था कि यह सत्संग जीवन परिवर्तन केंद्र है। आप परिवर्तन कर सकते हैं, अपने जीवन को तराश सकते हैं और सुंदर जीवन का निर्माण कर सकते हैं। मत लड़िए कभी आपस में, नहीं तो बच्चे की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। और आपका हक नहीं है कि आप अपने जीवन को बर्बाद किए हो या ना किए हो, आप जानिए, आपकी जिम्मेदारी है, लेकिन आपका हक नहीं है कि आप अपने बच्चे का जीवन भी बर्बाद कर डाले, घसीट डाले। और सब सब करते हैं काम। अधिकतम लोग अपने जीवन तो जैसे भी जी लेते हैं, बेकार जिंदगी जी लेते हैं, लेकिन दुर्भाग्य की बात ये होती है कि अपने बच्चों का जीवन भी घसीट डालते हैं, बर्बाद कर देते हैं, और इसके जिम्मेदार आप होते हैं। मात्र अपने कोख से बच्चे को पैदा कर लेने मात्र से कोई माँ नहीं बन जाती है, कोई दादा दादी नहीं बन जाते हैं, कोई परिवार के मुखिया नहीं बन जाते हैं। जब तक आप बच्चे को भविष्य, उनका भविष्य उज्जवल नहीं बना पाते हैं, उनको अच्छा शिक्षा और संस्कार नहीं दे पाते हैं, मतलब आप अच्छा माँ नहीं बन पाए, ना अच्छा दादी दादा न बन पाए, ना आप पिता बन पाए। एक सिर्फ कहला सकते हैं कि इनके पिता है, लेकिन अंदर से माँ और पिता नहीं हो सकते आप। माँ बनने के लिए माँ बनने की अहमियत पैदा करिए। मात्र बच्चा पैदा करके दूध पिला देना, बड़ा बना देना, बच्चे से इतना से कोई माँ नहीं बन जाती है, बल्कि उसके लिए उच्च शिक्षा चाहिए, उच्च संस्कार चाहिए, और उच्च संस्कार ऐसे नहीं मिलता है। भारत देश के पास ऐसा कोई खजाना नहीं है, ऐसा कोई स्कूल नहीं है, इसका कोई ऐसा कोई कॉलेज नहीं है जहां आदमी को आदमी बनाया जाए, इंसान को इंसान बनाने की कला सिखाया जाए। भारत देश के पास बहुत सारे साधन हैं जिससे आदमी I P S I A S अफसर बनते हैं, लेकिन इंसान बनने का कोई साधन है भारत सरकार के पास? कोई साधन नहीं है। इसलिए आप अपने जीवन में बच्चों को भविष्य उच्च रखना चाहते हैं तो शिक्षा आप खुद दीजिए, संस्कार आप खुद दीजिए। बाहरी शिक्षा से जितना नहीं बदलेगा उतना आपके शिक्षा और संस्कार से बदलेगा। बच्चे जैसा जन्म लेते हैं, जन्म लेते ही बच्चा छोटा रहता है और कच्ची मिट्टी की तरह होता है बच्चा। आप उसको जैसे ढालेंगे वैसे बच्चा ढलता चला जाएगा। और आपने कच्ची मिट्टी को सही ढंग से सही सांचा नहीं दिया, सही आकार नहीं दिया, तो वो टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा और बच्चे भी वैसे टेढ़ा मेढ़ा हो जाएंगे, बच्चे भी वैसे टेढ़ा मेढ़ा हो जाएंगे। इसलिए प्रेम की जिंदगी जीजिए। घर में कभी चर्चा होती होगी, ये मकान बनाना है, ये काम करना है, यहाँ जाना है, वहाँ जाना है, सारी चर्चाएं चलती है आपके घर में। कभी क्या ये चर्चा होती है आपके घर में कि मैं अपने बच्चों को कैसे उच्च शिक्षा और संस्कार दूं? कभी इस इस विषय पर चर्चा होती है? मेरे बच्चे वकील वकील बन पाए, मास्टर बन पाए, engineer engineer I P S I A S अफसर बन पाए या ना बन पाए, पर मेरे बच्चे अच्छे इंसान बन पाए, क्या कभी सोचते हैं आप? नहीं सोच पाते हैं। इसलिए आपका बुढ़ापा दुखद होता चला जाता है। आप बच्चे को सही शिक्षा और संस्कार नहीं देते हैं, इसका मतलब आप अपने बुढ़ापे के लाठी को मजबूत नहीं बना रहे हैं। याद रखिएगा आप सब लोग, यदि सही शिक्षा और संस्कार आपने अपने बच्चों को नहीं दिया, मतलब आपका बुढ़ापे की लाठी बहुत बेकार है। कभी भी बुढ़ापे की लाठी लड़खड़ा सकती है, कभी भी वो बुढ़ापे की लाठी कहीं भी आपको गिरा सकती है। टेढ़े मेढ़े लाठी में दम नहीं होती है, टेढ़े मेढ़े लाठी में मजबूत सहायता मजबूती नहीं होती है कि आपकी भार ढो सके टेढ़े मेढ़े लाठी। और बच्चे को सही संस्कार नहीं देना मतलब बच्चे को टेढ़े मेढ़े बनाना, सही संस्कार नहीं देना। इसलिए आप सबसे निवेदन है कि आप अपने बुढ़ापे की लाठी को मजबूत बनाइए। जितना मजबूत बना सकते हैं बुढ़ापे के लाठी को मजबूत बनाइए, मतलब बच्चे को उच्च शिक्षा और संस्कार दीजिए। उच्च शिक्षा और संस्कार कैसे होगा? आपके घर से शुरुआत होती है इसकी। आप अपने घर में खान पान ऐसे रखिए, बोल बर्ताव ऐसे रखिए जिससे बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले। आपस में पति और पत्नी लड़ते रहे, जीवन बर्बाद हो जाएगा। सास और बहू लड़ते रहे, बच्चे का जीवन बर्बाद हो जाएगा। और इतना ही नहीं, आपका जीवन भी बर्बाद होगा। मैं एक घटना बताऊं आपको। एक परिवार में पति और एक परिवार में सास और बहू रोज लड़ाई होती थी। लड़ाई के दौरान ऐसी स्थिति आती थी, तेज तर्रार बहू थी उनकी, सासू माँ रोते रोते रोज कमरे में चली जाती थी। एक दिन ऐसी स्थिति आती है कि रोज कमरे में रोते रोते जाती है, लेकिन साथ साथ उसके पीछे पीछे सासू माँ के साथ में उसके पीछे पीछे एक छोटा सा उसका पोता, पांच साल का पोता पीछे पीछे जाता है और रोज की घटनाओं को देखता है कि आसपास में मम्मी और दादी कैसे लड़ते हैं, किनकी गलती है, वो सारे चीज देखते हैं। उनके सामने दृश्य बनता चला जाता है, गलती किनकी है बच्चे समझते हैं। इसलिए हमारे संत कह रहे थे, आज के बच्चे गूगल गर्ल है, गूगल तेज। इसलिए आप होता क्या है आगे कि रोते रोते वो बूढ़ी माँ जा रही है, सासू माँ जा रही है, उसके पीछे पीछे पांच साल का पोता पीछे पीछे जा रहा है और कमरे में जाकर के रो रही है बुढ़िया माँ। उसके पल्लू उठाता है छोटा सा बच्चा, पांच साल का बच्चा पल्लू उठा करके अपने दादी माँ का आंसू पोंछता है दादी माँ, और बोलता है, दादी माँ तुम रो मत, पल्लू उठा करके आंसू पोंछ रहा है और बोल रहा है, दादी माँ तुम रो मत, जब मैं भी बड़ा हो जाऊंगा और मेरी भी शादी होगी तो मैं अपने पत्नी से कहूंगा कि तुम अपने सासू माँ का कभी सेवा मत करना, क्योंकि अपनी सासू माँ से रोज लड़ाई करती थी। क्या संस्कार मिला? आपने अपने भविष्य को कितना बर्बाद कर दिया आपने। आपका भविष्य था बच्चा, लेकिन बच्चे के बच्चे के अंदर में आपके मन में, बच्चे के मन में थोड़ा भी आपके लिए श्रद्धा नहीं है। पांच साल का बच्चा है और आपको उसके साथ में जीवन गुजारना है और उनके अंदर में आपके लिए थोड़ा भी श्रद्धा नहीं है। कैसे आपने संस्कार दिया, कैसे गढ़ा बच्चे को आपने? आप कितना संपत्ति दे देते हैं बहुत महत्वपूर्ण नहीं है, आप कौन सी शिक्षा देते हैं आप जानिए। आप बहुत प्रयास करते हैं बच्चे पैसा कमाए पैसा कमाए, और जैसे ही बच्चा पैदा होता है उनको अच्छी अच्छी स्कूलों में भेजते हैं और चाहते हैं कि मेरे बच्चे अच्छी डिग्रियां प्राप्त करें। बदौलत क्या मिलता है बताऊं? आपके बच्चे बहुत डिग्री प्राप्त करते हैं और अच्छे अच्छे स्कूल में जाते हैं, अच्छे अच्छे पोस्ट पर पहुंच जाते हैं और बच्चे को जो चीज़ सिखाया था वो सीखते हैं। बच्चे पैसा कमाना खूब सीख जाते हैं। बच्चा इतना पैसा कमाते हैं, इतना पैसा कमाते हैं कि पैसा ही उनकी जिंदगी हो जाती है। चाहे जैसे भी पैसा कमाओ, मुझे पैसा कमाना है, पैसा कमाना है। और जब आपकी बुढ़ापे के दिन आती है और आप चाहते हैं अपने बेटे से मिल लूं, आप फोन करते हैं, बेटा आ जाओ, मेरा तबीयत खराब है, मेरे घर में, तुम्हारे घर में कोई नहीं है इस घर में तो मेरे सेवा करने के लिए। तो आपके बेटा क्या कहते हैं पता है? माँ मेरे पास टाइम नहीं है, तुम वृद्धाश्रम चले जाओ, कहीं रह जाओ, मैं यहाँ से पेमेंट कर दिया करूँगा और तुम अपना इलाज करा लिया करना, मेरे पास टाइम नहीं है। क्योंकि आपने बच्चे को वही सिखाया था पैसा कमाने का। उनकी ज़िंदगी पैसा ही ज़िंदगी हो जाती है, चाहे जैसे भी मुझे पैसा कमाना है, पैसा कमाना है। और आपने वो शिक्षा दिया और आपके बच्चे पैसा कमाना खूब शुरू कर दिए। आपने बच्चे को पैसा बनाने की फैक्ट्री बनाया, पैसा छाप रहा है। आप यदि अपने बच्चे को शिक्षा और संस्कार सिखाते तो आपके बच्चे आपसे आते मिलते, आपकी सेवा और सहायता करते, लेकिन आपने वो चीज़ नहीं सिखाया। इसलिए आप बच्चे को संस्कार दीजिए, अच्छा संस्कार। आप आपस में बैठे कभी चर्चा हो तो अपने बच्चे से कहिए, बच्चा तुम कहीं अच्छे आप अच्छे नौकरी ना मिले मिले इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन याद रखना तुम्हें एक अच्छा इंसान बनना है, अपने गौरव ही हासिल करना है। तुम्हारे वजह से माँ बाप का नाम कभी न डूबे, तुम्हारे वजह से माँ बाप कभी कलंकित ना हो। ये चीज़ अपने बच्चे को याद कराना। और इस चीज़ के लिए क्या करना होगा, आपको खुद बदलना पड़ेगा। आप जो चाहते हैं वो देना शुरू कर दीजिए। यदि सुख चाहते हैं तो दुख देना बंद करिए, सुख बांटना शुरू कर दीजिए, आपको सुख मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन आपने वो चीज़ नहीं किया तो वो चीज़ नहीं मिलता है। आपस में पति और पत्नी में प्रेम, ये बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। यदि आपके जीवन में नहीं हुआ तो आपके बच्चे वो चीज़ शिक्षा सीखेंगे और जीवन बर्बाद हो जाएगा। एक कहानी, एक घटना बताऊं। पति और पत्नी आपस में रहते थे, एक दूसरे में आपस में लड़ाई होती थी।
लड़ाई के दौरान एक दूसरे बात न करना बंद कर दिए। परम पूज्य गुरुदेव जी आ रहे हैं, आप लोग बीच में रास्ता दे देंगे, बीच जगह खाली कर देंगे।
बोलिए सदगुरु देव की जय, सदगुरु देव की जय, सदगुरु देव की जय।
बोलिए सदगुरुदेव की जय।
सब लोग आगे बढ़कर के बैठें।
मैं कह रहा था कि आपस में पति और पत्नी में झगड़ते हैं, लेकिन बच्चों का जीवन बर्बाद हो जाता है। ऐसी एक दिन स्थिति आई, आपस में पति और पत्नी लड़ते हैं और लड़ते हैं, एक दूसरे से बात होना बंद हो जा बंद हो जाती है। एक दूसरे को कहते हैं एक दूसरे को कहते हैं कि तुम इस घर को छोड़ करके चले जाओ। एक दूसरे से बात नहीं करना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहते हैं। बच्चे घटनाओं को देखता है और ये घटना देखता है। एक दिन ऐसी स्थिति आती है कि एक दूसरे से बात करना बंद। बच्चे रोते रोते अपने बाप के पास, अपने पापा के पास जाता है और कहता है, क्या पापा सच में तुम इस घर को छोड़ दोगे? यदि तुम इस घर को छोड़ दिए, अपने पापा से कह रहा है, पाँच साल छः साल का बच्चा कहता है, यदि इस घर को छोड़ देंगे तो हमारे स्कूल जाने के लिए टिफिन कौन, हमको स्कूल कौन ले जाएंगे, हमको स्कूल से कौन लाएंगे, हमारी रक्षा कौन करेंगे। इतने में उनके पिता का, पापा का आंख खुलता है और कहते हैं, बेटा तुमको छोड़ करके कहीं नहीं जाऊंगा, यहीं रहूंगा। अपने मम्मी के पास जाता है वो बच्चा और अपने मम्मी से वही प्रश्न करते हैं, मम्मी यदि तुम इस घर को छोड़ करके चली गई तो हमको कौन उठाएंगे, कौन नहलाएंगे, कौन स्कूल के लिए टिफिन तैयार करेंगे हमारे, तुम छोड़ करके कहीं मत जाना। इतना में उनका भी आंख खुलता है और कहते हैं, बेटा तुमको छोड़ करके कहीं नहीं जाएंगे। ये जिंदगी की हकीकत है। आपस में रहते रहते प्रेम बढ़ना चाहिए, लेकिन दूरत्व बढ़ता चला जाता है और एक दूसरे से लड़ते झगड़ते शादी होने के बाद भी तीस चालीस पचास सत्तर अस्सी साल हो जाता है साथ साथ रहते रहते, लेकिन जीवन को एक दूसरे को नहीं समझ पाते हैं और लड़ते झगड़ते जीवन बर्बाद हो जाता है। इसलिए आप सब अपने को संभालिए, अपने जीवन को संभालिए और अच्छे शिक्षा और अच्छे संस्कार गुरुजनों से ले और KABIR विचारों से अपने जीवन में नए प्रकाश लाए और जीवन को बदलने का प्रयास करें। यही संस्कार का महत्व है। बस इतना ही कहकर अपनी वाणी को विराम।